नमस्कार, VIRAT 24 NEWS में मैं आपका स्वागत करती हूं। मैं हूं स्वर्णिमा सिंह। एक बार फिर हाजिर हूं रीवा जिले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी कार्यालय में हो रहे घोटाले और फर्जी नियुक्ति की खबर को लेकर। दरअसल जिला चिकित्सा अधिकारी की कुर्सी रीवा के लिए काजल की कोठरी से कम नहीं है। काजल की कोठरी से बेदाग निकलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। दर्जनों मुख्य चिकित्सा अधिकारी इस काजल की कोठरी से दाग लेकर निकले हैं। किसी से वसूली तो किसी की पेंशन बंद तो किसी के खिलाफ FIR दर्ज हो चुकी है। खरीदी से लेकर नियुक्ति तक सभी फर्जीवाड़े इस कार्यालय की फाइलों में दफन है। अगर यहाँ कोई ईमानदारी से काम करना भी चाहे तो वो नहीं कर सकता, क्योंकि इस विभाग को वर्षों से लगी घुन अभी भी मौजूद है इस कार्यालय में। ताज़ा मामला राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन का है, जिसकी जिला कार्यक्रम प्रबंधक अर्पिता सिंह चौहान की नियुक्ति को फर्जी और दुर्व्यवहार के साथ साथ फर्जीवाड़े के आरोप इसमें लगाए गए हैं। शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया कि इनके ऊपर धोखाधड़ी और भ्रष्टाचार करने की शिकायत की गई पर कोई कार्यवाही नहीं हो रही है। अर्पिता सिंह को पहले भी अनुशासनात्मक कार्यवाही के कारण बताओ नोटिस जारी हो चुके हैं। अर्पिता सिंह IEC के पद पर सिंगरौली में ज्वाइन करने के बाद DPM के पद पर पहुंचने के बीच DCM exam में फर्जीवाड़े का आरोप लगाया गया है। बताया जाता है कि कूट रचित दस्तावेज प्रस्तुत किए बगैर योग्यता के ही DPM के पद पर ये जमी हुई हैं, जिन्हें पूर्व में हुते घोटाले में भी सहयोगी बताया गया है। शिकायतों के बाद एक जांच कमेटी गठित की गई थी, जिस जांच कमेटी में पंकज शुक्ला संचालक NHM अध्यक्ष, संजय श्रीवास्तव संचालक वित्त NHM, Mukesh Singh CEO NHM और दिनेश चंद्र सिंधी प्रशासनिक अधिकारी की संयुक्त टीम ने जांच कर जांच प्रतिवेदन दिया था। जांच टीम के द्वारा जांच प्रतिवेदन दिया गया था कि जिला कार्यक्रम प्रबंधक के रूप में DPM की परीक्षा में DCM के पद पर कार्यरत व्यक्ति को ही परीक्षा में शामिल होने की योग्यता का निर्धारण किया गया है, लेकिन श्रीमती अर्पिता सिंह मूल पद एवं प्रभारी APM के रूप में कार्यरत थी, इनको उक्त पद हेतु पात्रता नहीं थी। शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया कि राजनैतिक पहुंच के चलते जिला कार्यक्रम प्रबंधक अर्पिता सिंह उक्त पद पर जमी हुई हैं और भ्रष्टाचार में संलिप्त हैं। इतना ही नहीं, शिकायतकर्ता चतुर गौतम ने आरोप लगाया कि इनके पति के खिलाफ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत मामला पंजीबद्ध किया गया था, जो गोविंदगढ़ में रिश्वत लेते गिरफ्तार हुए थे। इनका भ्रष्टाचार से गहरा नाता है, जिससे कार्यवाही जल्द से जल्द की जाए। वहीं पूरे मामले को लेकर जब हमने जिला कार्यक्रम प्रबंधक अर्पिता सिंह से बात की तो उन्होंने कहा कि जांच दल द्वारा की गई जांच की कार्यवाही गलत है। उनकी नियुक्ति राज्य स्वास्थ्य समिति के निर्देश उपरांत जिला स्वास्थ्य समिति के माध्यम से कलेक्टर सह अध्यक्ष जिला स्वास्थ्य समिति के अनुमोदन उपरांत ही हुई है। अतः उनकी नियुक्ति और उनके द्वारा जो अभद्र व्यवहार करने का आरोप लगा है, उसकी जांच स्वास्थ्य समिति के अध्यक्ष कलेक्टर की अध्यक्षता में की जानी चाहिए। आइए पहले सुनते हैं शिकायतकर्ता चतुर गौतम को। उन्होंने जिला कार्यक्रम प्रबंधक अर्जित सिंह के ऊपर क्या आरोप लगाया है।
देखिए, फर्जी नियुक्ति परीक्षा देने का मामला आया है डीपीएम के खिलाफ, आपने शिकायत की थी, पूरा मामला क्या था और किस तरह से इसको बचाया जा रहा है, किसके कारण बचाया जा रहा है?
जी। दरअसल अर्पिता सिंह जो वर्तमान में डीपीएम के पद पर रीवा में पदस्थ हैं, ये सिंगरौली में 2013 में आईसीसी, जो आईसीसी की नियुक्ति होनी थी और CMHO स्वयं नहीं कर सकता है, लेकिन राजनीतिक प्रभाव और व्यक्तिगत राजनीतिक दबाव, आर्थिक दबाव, जैसा भी ये दबाव है, उस दबाव से इन्होंने आईसीसी में अपनी नियुक्ति करवाई। और इसके बाद 2013 के में इनकी नियुक्ति होती है और ये फिर चली आती हैं सतना अपना ट्रांसफ़र कराकर। जेडी इनका ट्रांसफ़र कर देता है सतना के लिए। सतना से ये रीवा आ जाती हैं और रीवा आने के बाद आईसीसी में इनकी नियुक्ति हुई थी, लेकिन उन्होंने फर्जी तरीके से डीपीएम की परीक्षा पास करके डीपीएम में आए, जिसकी लोगों ने शिकायत की गई तो इसकी जांच होती है। जांच होने में जो जांच दल था, 4 सदस्यों का जांच दल था। पहले थे श्री दिनेश चंद्र सिंघी, प्रशासनिक अधिकारी राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन। दूसरे सदस्य कैलाश मुंदेला, मुख्य प्रशासनिक अधिकारी राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, और तीसरे सदस्य संजय श्रीवास्तव, संचालक वित्त, और अध्यक्ष थे डॉक्टर पंकज शुक्ला, संचालक राष्ट्रीय शिक्षा मिशन। इनके द्वारा जो जांच की गई, जांच में ये पाया गया कि श्रीमती अर्पिता सिंह जो जिला कार्यक्रम प्रबंधक स्थानीय रीवा के पद में कार्यरत हैं, इनके द्वारा धोखाधड़ी किया गया है। उन्होंने लिखा है, जिला कार्यक्रम प्रबंधक के रूप में डीसीएम की परीक्षा में डीसीएम के पद पर कार्यरत व्यक्ति को ही परीक्षा में शामिल होने की योग्यता का निर्धारण किया गया है, किंतु उक्त अभ्यर्थी श्रीमती अर्पिता सिंह मूल पद AMO प्रभारी PMS के रूप में कार्यरत हैं, उनको उक्त पद हेतु पात्र नहीं थी, शिकायत सही पाई गई। 4 सदस्यों की टीम जांच करती है और सही पाई जाती है। इसके बावजूद भी ना तो इसको हटाया गया, ना इसके खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा कायम किया गया। मेरी जानकारी के अनुसार माननीय कलेक्टर महोदय और माननीय जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी हैं, मुख्य जो यहाँ के जेडी महोदय हैं, ये संयुक्त रूप से इस भ्रष्टाचार में एक तरीके से सभी लोग थे संयुक्त रूप से संलग्न हैं। इनके पति की भी नियुक्ति इसी तरीके से हुई थी, जिनका नाम था सौरभ सिंह चौहान।
ये रेड हैंड हुए। इनकी राजनीतिक पकड़ का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि इनके पति रेड हैंड होते हैं सौरभ सिंह, बीपीएम सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गोविंदगढ़, लेकिन इनका आज दिनांक तक चालान पेश नहीं हुआ और वो ससम्मान अपनी नौकरी कर रहे हैं। कुल मिलाकर के मेरा कहना यह कि अर्पिता सिंह और इनके पति दोनों निहायत रूप से व्यापक भ्रष्टाचार किए हैं, व्यापक भ्रष्ट हैं। भ्रष्टाचार करके इनके द्वारा नौकरी प्राप्त की गई है और शासन एवं वरिष्ठ अधिकारियों का संरक्षण इनको प्राप्त है। मेरी मांग है कि इनकी न्यायिक जांच कराकर सबसे पहले इनको मूल पद से हटाया जाए, फिर इनकी जांच की जाए और फिर इनके खिलाफ एफआईआर कराई। जांच तो एक बार हो चुकी है, प्रमाणित भी हो चुका है कि इनके द्वारा फर्जी किया गया है, फर्जी दस्तावेज लगाए गए हैं। इनके खिलाफ कायदे से प्रथम दृष्टया अपराध पंजीबद्ध कराना चाहिए, फिर जांच होनी चाहिए और मूल पद से इनको तत्काल प्रभाव से हटा देना चाहिए।
कहाँ कहाँ शिकायतें की गई थी आपके द्वारा?
मेरे द्वारा सूचना के अधिकार में इनके यहाँ कार्यालय में आवेदन कई लगाए गए, एक में भी इनके द्वारा जानकारी नहीं दी गई। फिर जब मुझे लगा कि ये व्यापक भ्रष्टाचार किए तो इनके खिलाफ जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे उनका मेरे द्वारा कलेक्शन किया गया। इनके द्वारा सरकार को भर नहीं, यहाँ के वरिष्ठ अधिकारियों भर नहीं, इन्होंने माननीय न्यायालय को भी धोखा दिया है। वहाँ भी इन्होंने एक पिटीशन फाइल करके वहाँ से स्थगन भी प्राप्त कर रखा है और ये शातिर अपराधी की श्रेणी में है। मेरा कहना यह है कि एक शातिर अपराधी एक पढ़े लिखे बुद्धिमान अपराधी हैं जो बड़े शातिर तरीके से अपने काम को अंजाम दे रहे हैं।
कुल मिलाकर राजनीतिक संरक्षण के चलते इनके
राजनैतिक है और प्रशासनिक अधिकारियों का इनको संरक्षण प्राप्त है।
आपने सुना शिकायतकर्ता ने किस तरह के गंभीर आरोप लगाते हुए उक्त मामले की जांच कराकर कार्यवाही की मांग की है। साथ ही में उसने आशंका व्यक्त की कि उक्त महिला अधिकारी अपनी कुर्सी में जमे रहने के लिए वरिष्ठ अधिकारियों के खिलाफ कुछ भी आरोप लगा सकती है। आइए आपको सुनाते हैं उक्त मामले में जिला कार्यक्रम प्रबंधक अर्पिता सिंह का क्या कहना है।
जा रही है आपके खिलाफ कि आप पहले तो कि ICS थी सिंगरौली में, फिर यहाँ पर आई, फिर DCM थी और DPM के पद पर है। पूरा मामला क्या है, क्यों ऐसी शिकायत की जा रही है?
ये जो पूरी शिकायतें की जा रही हैं ये हमारे ऑफिस के ही कुछ लोग हैं जो DPM प्रक्रिया में जिन्होंने भाग लिया था और जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है, वो सारे लोग ही ये सारी शिकायतें कर रहे हैं। और मैं ये बोलती हूँ कि अगर ओपन एग्ज़ाम हुआ था, एग्ज़ाम में मेरिट बनी थी, मेरिट लिस्ट आई थी, उस मेरिट लिस्ट को उठा के कोई भी देखेगा तो उसमें क्लियर हो जाएगा कि कौन सही है और कौन गलत है। हर कोई भी एग्ज़ाम होता है तो उसकी एक प्रक्रिया होती है, जो एलिजिबल होता है वही एग्ज़ाम देता है, उसकी मेरिट लिस्ट बनती है, उस मेरिट लिस्ट के हिसाब से हम लोगों का एग्ज़ाम हुआ था। फिर कुछ लोगों ने, यहीं के लोगों ने, कुछ ने आरक्षण और कुछ मुद्दे बनाए और उसको निरस्त करा दिया। फिर हम लोग कोर्ट गए थे और कोर्ट के स्टे पे अभी मैं प्रभारी DPM के तौर पे काम कर रही हूँ। और मेरी जो ओरिजिनल पोस्ट है वो APM है, जो हमारे यहाँ HRMIS होता है, जिससे हमारी सैलरी निकलती है, स्टेट से हमारा डिजिग्नेशन निर्धारित होता है, उसमें मेरा पद असिस्टेंट प्रोग्राम मैनेजर APM का है, जिसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के आधार पर मैंने एग्जाम दिया था।
एक टीम गठित की गई थी, उस टीम ने क्या आपके बयान लिए, दस्तावेज देखे, जांच प्रतिवेदन दिया?
ये जो जांच कमेटी इन लोगों ने बनाई थी, तो पहले तो जो जांच कमेटी बनाई गई थी वो ओरिजिनल शिकायत ही मुझे नहीं दिखाई गई।
सीधे जांच कमेटी बना दी गई। और मेरी नियुक्ति यहाँ से नहीं हुई थी, मेरी नियुक्ति सिंगरौली ज़िले में जिला स्वास्थ्य समिति के अनुमोदन से हुई थी, जिसके अध्यक्ष कलेक्टर सर होते हैं। तो मैंने उनको यही जवाब दिया है कि अगर आपको जांच करानी है तो आप कलेक्टर महोदय की अध्यक्षता में कराइए, मैं सारी सहयोग करने की हूँ। लेकिन ये जो शिकायतें की गई हैं ये मानसिक रूप से परेशान करने के लिए की गई हैं, क्योंकि कुछ महीने पहले हमारे Office में ऐसा कुछ हुआ था, उनके द्वारा ज़बरदस्ती दबाव बनाया जा रहा था कि ये भुगतान नहीं हुए ऐसा कुछ। तो ये जो सारी शिकायतें की जा रही हैं और ये कुल मिला के सिर्फ परेशान करने के लिए की जा रही हैं, क्योंकि कोई सहयोग तो हो नहीं रहा है सिर्फ। और जो हम इससे होता यह है कि हम अपना काम छोड़ के सिर्फ शिकायतों का जवाब देते हैं। जो हमारा मूल काम है, जो हमको करना चाहिए, वो ना करके हम सिर्फ शिकायत का जवाब बनाते हैं और ये लगातार चल रहा है। और मैं
तो क्या आपने अभी वर्तमान में रीवा कलेक्टर से बात किया, उनका कुछ ऐसा पत्र आया है, आपको नोटिस आई जवाब देने के लिए, कुछ ऐसा पूछा गया?
हाँ, एक ML Gupta sir की शिकायत हुई थी पहले, उस समय के जो स्टोर कीपर थे RK Shukla और ML Gupta sir की एक शिकायत हुई थी, उसके लिए आया था नोटिस, क्योंकि उस समय मैं DPM नहीं थी, लास्ट में मैं DPM के प्रभार में आई थी। तो क्योंकि मैं थी आ गई थी प्रभार में, लेकिन मेरे कार्यकाल का वो नहीं था, तो मैंने आ गई थी, मुझसे जानकारी मांगी गई थी, जो जानकारी मेरे पास थी वो मैंने दी थी। तो उस समय क्योंकि कार्यकाल में होने के कारण फिर मुझे नोटिस आया था, तो मैंने उसका जवाब दिया था कि जो भी क्रय किए गए या भुगतान, क्योंकि क्रय मैं नहीं करती हूँ, क्रय का अधिकार क्रय लिपिक के पास होता है, तो उसका जवाब मैंने दे दिया था। और जो ये अभी शिकायतें की गई हैं ये तो मुझे पूरी तरह से मानसिक रूप से परेशान करने के लिए की जा रही हैं और Office के लोगों के द्वारा ही कराई जा रही हैं।
तो जो शिकायतें की जा रही है कि ऐसी आई थी जो आपको DCM के योग्य नहीं थी, परीक्षा नहीं दे सकती थी, लेकिन फर्जी दस्तावेज ऐसे कर दी, क्या क्या संभव है इस तरह का? क्या
देखिए, RTI के तहत सारी जानकारियाँ निकलती हैं और मैं एक एक जानकारी दिखाने के लिए तैयार हूँ। और हमारे राज्य में जो बैठे लोग हैं उनको वो खुद जानते होंगे कि अगर मैं एलिजिबल नहीं होंगी तो मैं एग्ज़ाम कैसे दे सकती हूँ। और जो जिनके द्वारा ये शिकायत की जा रही है, जैसे उसमें DCM लिखा है, हमारे यहाँ डिस्ट्रिक्ट कम्युनिटी मोबिलाइज़र में राघवेंद्र मिश्रा जी पदस्थ हैं, उनका और मेरा कैडर सेम था, मैं IC consultant थी, वो भी IC consultant, same प्रक्रिया से मैं APM बनी थी और वो DCM बने थे। तो राघवेंद्र मिश्रा जी भी एग्ज़ाम दिए थे, तो क्या राघवेंद्र मिश्रा जी एलिजिबल नहीं थे? अगर वो एलिजिबल नहीं थे तो मैं भी एलिजिबल नहीं हूँ।
क्या लगता है वो नहीं फाइट कर पाए तो इसके कारण से आगे चल,
मुझे तो यही इंटेंशन समझ में आता है, क्योंकि यहाँ की ये प्रथा बन चुकी है रीवा ज़िले की कि यहाँ हर मतलब रीवा का स्वास्थ्य विभाग की विडंबना है कि यहाँ कोई कार्य ही नहीं कर पाता, क्योंकि यहाँ इतने लोग हैं जो सिर्फ यही करते हैं। मतलब एक्चुअली यहाँ एक पूरा गिरोह है जो यही काम करता है कि जो काम कर रहा है उसको मानसिक रूप से परेशान करो और इतनी पेपरबाजी कराओ, इतनी शिकायतें कराओ कि वो या तो खुद छोड़ जाए या तो वो उसका वो हो जाए। क्योंकि अभी मैंने जितना काम किया है, मैं अब बताना चाहूँगी, रीवा जब मैं आई थी मैटरनल हेल्थ में रीवा ज़िला 50वें नंबर पे था, आज की डेट में मैटरनल हेल्थ में रीवा जिला दूसरे नंबर पे है। तो बिना काम किए तो नहीं हुआ है, ठीक है। तो मुझे ये लगता है कि Office के लोगों को सहयोग करना चाहिए कार्य के लिए और मिल के काम करना चाहिए, बजाय इसके कि आप शिकायतें करो और एक दूसरे की टांग खींचो। अगर आप एलिजिबल हो तो आपको वो पद खुद मिलेगा। ओपन एग्ज़ाम था, फाइटिंग थी, फाइट था, आप क्यों एग्ज़ाम में 50 नंबर पाए हो, आपको पास हो जाना चाहिए था।
तो क्या ये शिकायतों के खिलाफ आप कहीं वरिष्ठ अधिकारी या कहीं वरिष्ठ न्यायालय या कहीं और कुछ ऐसा है?
हाँ, मैंने दिया है, मैंने उसका जवाब भी दिया है और आगे चल के मैं करूँगी। अगर ये लोग ज़्यादा मानसिक परेशान करेंगे तो बिल्कुल महिला आयोग, पुलिस और सबको करूँगी और कलेक्टर सर सारे लोगों को बताऊँगी कि मुझे मानसिक रूप से परेशान किया जा रहा है।
आपने सुना, एक तरफ जांच अधिकारियों के जांच प्रतिवेदन और दस्तावेज हैं, दूसरी तरफ जांच में दोषी पाई गई जिला कार्यक्रम प्रबंधक अर्पिता सिंह की सफाई, जिनके द्वारा कहा जा रहा है कि उनके मामले की जांच कलेक्टर रीवा की अध्यक्षता में की जाए, जिसमें वह सहयोग करेंगी। अगर उनके खिलाफ इस तरह की शिकायतें की जाती रहीं तो वह न्यायालय, महिला आयोग, पुलिस व मानसिक प्रताड़ना की शिकायत दर्ज कराएंगी। अब देखने वाली बात यह है कि CHMO कार्यालय की यह जंग भ्रष्टाचार, फर्जी नियुक्ति और खरीदी घोटाले के साथ किस मोड़ तक पहुंचती है। अपने आसपास की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए बने रहिए विराट 24 के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। बहुत बहुत धन्यवाद।